हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। इस चैनल पर हम डिफरेंट डिफरेंट MCQ सॉल्व करते हैं, वन लाइनर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और previous year के questions paper डिस्कस करते हैं। तो ये सब जो MCQs होते हैं सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। जी पैट, नाइपर, ड्रग इंस्पेक्टर और स्टेट PHARMACIST एग्ज़ाम्स होते हैं, सभी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलते रहें। तो स्टार्ट करते हैं। तो हमने ये DSBM के MCQ स्टार्ट किए थे, ठीक है। प्रीवियस वीडियो में मैंने 25 जो MCQ है इसके डिस्कस किए थे, अभी आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। जो प्रीवियस वीडियो का क्वेश्चन है एक जो मैंने आप लोगों से पूछा था, all the accounts are balanced in, तो जो अकाउंट्स होते हैं किसमें बैलेंस होते हैं, तो इसका आंसर आप में से, अ, स-, सभी ने लगभग ठीक ही दिया था, ठीक है। लेजर में इसका आंसर हो जाएगा, लेजर हो जाएगा, ऑप्शन 1 हो जाएगा राइट। हम्म, एक बच्चे ने इसका जनरल आंसर दिया था, ठीक है, तो जनरल नहीं होगा आंसर, क्या होगा, ऑप्शन 1 होगा, लेजर होगा। देखिए मैं आपको जनरल और लेजर में एक बार डिफरेंस बता देती हूँ, ठीक है। एक, एक तो जनरल एक लेजर है। तो जनरल्स क्या होते हैं, जनरल्स तो क्या होते हैं, बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री, उसको बोलते हैं जनरल्स, और लेजर्स होते हैं बुक ऑफ सेकेंडरी एंट्री, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार आता है, book of original entry is, तो जनरल्स क्या है, बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री होते हैं, और जो लेजर है सेकेंडरी एंट्री हो जाएगा, बुक ऑफ सेकेंडरी एंट्री, ठीक है। और इसमें जो बैलेंसिंग होती है ना, all the accounts are balanced in ledger, ठीक है, नॉट इन जनरल, ये भी ध्यान रखना है। इसमें सारे सारे अकाउंट बैलेंस्ड होते हैं, तो इसमें जनरल में क्या होता है, बैलेंसिंग नहीं होती इसके अंदर, जनरल के अंदर। और जो, जो इसमें एंट्रीज रिकॉर्ड करते हैं जनरल में उसको बोलते हैं जनरलाइजिंग बोलते हैं, और जो एंट्रीज इसमें रिकॉर्ड करते हैं लेजर में उसको क्या बोलते हैं, पोस्टिंग बोलते हैं, ठीक है। मतलब जैसे भी कोई ट्रांजैक्शन होता है, ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं, जनरल में रिकॉर्ड कर देते हैं उसको, फिर जनरल से क्या करते हैं, लेजर में ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। उसके बाद वो होता है ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर होता है, उसके बाद फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये सब होता है, ठीक है। तो हमारा तो, अ, ये हो गया। अब आपको थोड़ा डिफरेंस समझ में आ गया होगा, ठीक है। मतलब जब भी ट्रांजैक्शंस जो होते हैं, जब होते हैं तो उनको रिकॉर्ड करते हैं किसमें, जनरल्स में, फिर उसके बाद क्या होता है, वो इसमें लेजर में रिकॉर्ड होते हैं। अ, तो ये सब बातें हैं जनरल्स और लेजर्स की, तो आपको ये ध्यान रखनी है, ठीक है। अभी हम आप आगे अपना, अ, आगे कंटिन्यू करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। 25 तक हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किए थे, तो स्टार्ट करते हैं question. The perpetual inventory system comprises, तो परपीचुअल इन्वेंट्री सिस्टम में क्या क्या आता है, ऑप्शंस है bin card, store ledger, continuous stock taking या ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। परपीचुअल इन्वेंट्री सिस्टम जो मैंने आपको इन्वेंट्री के डिफरेंट डिफरेंट मेथड बताए थे उसमें एक परपीचुअल इन्वेंट्री सिस्टम भी था, ठीक है। एबीसी एनालिसिस पढ़ा था हमने, वेद एनालिसिस होता है, और ई ओ क्यू होता है, और एक इसमें ना ये परपीचुअल इन्वेंट्री सिस्टम भी आता है। तो इसमें परपीचुअल इन्वेंट्री सिस्टम में क्या क्या आता है, बिन कार्ड आता है, स्टोर लेजर और कंटिन्यूअस स्टॉक टेकिंग, ये तीनों ही आते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है to detect slow and non moving items which of the following step to be taken, ठीक है। स्लो और नॉन मूविंग आइटम्स हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए कौन से स्टेप्स हैं, तो ये ऑप्शंस है periodic report, obsolete item, moving ratio या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका भी हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, ये सारे ही इसमें इंक्लूडेड है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है a medical store deals only in medicine, ठीक है, जो मेडिकल स्टोर है उसमें वो क्या होती है, मेडिसिन्स ही होती है। And is an example of, तो किसका एग्जाम्पल होता है ये मेडिकल स्टोर? ऑप्शंस है single line store, general store, street store या नन। तो मेडिकल स्टोर जो है ये किस किसका एग्जाम्पल है, सिंगल लाइन स्टोर का ये एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सिंगल लाइन स्टोर आ जाएगा। नेक्स्ट है all the accounts are balanced in, तो मैंने अभी आपको बता दिया किसमें होती है बैलेंसिंग, तो लेजर में होती है, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है a drug store is called an ideal drug store if its inventory is, options है इन एक्सेसिव, इनएडिक्वेट, मीगर या at level between excessive and inadequate. तो इन्वेंट्री है वो ना तो ज़्यादा होनी चाहिए ना कम होनी चाहिए, तो वो क्या होनी चाहिए, at level between excessive and inadequate, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन फोर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है a partner below the age of eighteen does not enjoy the right of a full pledged is, तो ऑप्शंस है minor partners, nominal partner, secret partner या स्लीपिंग पार्टनर, ठीक है। तो एटीन से कम के जो पार्टनर्स होते हैं ये किस में आते हैं, ये माइनर पार्टनर में आ जाएगा, तो हमारा ऑप्शन वन राइट हो जाएगा, ठीक है। तो जो ये पार्टनर्स होते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसे इसमें एक्टिव, इसमें आते हैं एक्टिव वर्किंग पार्टनर होते हैं, स्लीपिंग एंड इनएक्टिव पार्टनर, जो इसमें जो मैनेजमेंट बिजनेस की मैनेजमेंट में कोई पार्टिसिपेट नहीं करते, मतलब वो इनएक्टिव होते हैं एक तरीके से, डोरमेंट होते हैं, ठीक है। एक नॉमिनल पार्टनर होता है, पार्टनर इन प्रॉफिट ओनली होता है, सीक्रेट पार्टनर होता है, एक ये माइनर पार्टनर और एक पार्टनर बाय एस्टोपल, ये सब होते हैं डिफरेंट डिफरेंट पार्टनर्स होते हैं, ठीक है। तो माइनर पार्टनर का भी हमने क्या देख लिया, एज होती है a partner below the age of eighteen being minor, ठीक है, वो माइनर होता है, does not enjoy the right of full fledged partner in partnership firm as per law he is not competent, ठीक है। नेक्स्ट है a partner does not take any active part in the management of firm's business is, ठीक है, does not take any active part, कोई भी एक्टिव पार्ट मतलब बिजनेस की जो मैनेजमेंट होती है उसमें कोई भी एक्टिव पार्ट नहीं लेता, तो कौन से पार्टनर होते हैं? ऑप्शन है active partner, sleeping partner, secret partner या नॉमिनल पार्टनर। तो ये होते हैं, कौन से होते हैं? स्लीपिंग पार्टनर होते हैं, जिनको क्या बोलते हैं? इनएक्टिव पार्टनर भी बोलते हैं। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन टू हो जाएगा, स्लीपिंग या इनको क्या बोलते हैं? इनएक्टिव पार्टनर्स। नेक्स्ट है in a drug store the expiry date drug formulations are called. तो एक्सपायरी डेट ड्रग फॉर्मुलेशंस को क्या बोलते हैं? ऑप्शंस देख लीजिए, obsolete item, scrap item, surplus या डोरमेंट। तो इनको बोलते हैं ऑब्सोलीट आइटम्स बोलते हैं। ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है mail order business is. Options है retail trade by post, wholesale trade, direct selling method या रिटेल ट्रेड। तो मेल ऑर्डर बिजनेस होता है, ठीक है, ये पोस्ट के थ्रू बिजनेस होता है, तो ये रिटेल ट्रेड बाय पोस्ट हो जाएगा, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट है multiple shops deal in. Options है all goods, same type of goods, specified same types of good या स्पेसिफाइड टाइप ऑफ गुड। तो मल्टीपल शॉप्स में क्या होता है? Specified same type of good. तो ऑप्शन थ्री जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है a wholesaler act as a link between manufacturer and, तो जो होलसेलर होता है वो किस किस के बीच में लिंक होता है? मैन्युफैक्चरर एंड ऑप्शंस देख लीजिए, रिटेलर, डॉक्टर, एजेंट या कंज्यूमर। तो होलसेलर्स होता है उसका डायरेक्टर लिंक होता है किससे? मैन्युफैक्चरर्स एंड रिटेलर हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन रिटेलर हो जाएगा। नेक्स्ट है इन्वेंट्री इज, तो इन्वेंट्री क्या है? ऑप्शन है negligible cost, actual cost, manufacturing cost या सिग्निफिकेंट पार्ट ऑफ कॉस्ट। तो इन्वेंट्री इज, ये क्या होता है? सिग्निफिकेंट पार्ट ऑफ कॉस्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following statement is true. तो कौन सा स्टेटमेंट है, ये आपके सामने ऑप्शन है जो इसमें से ट्रू है। तो देखिए options, industrial bank is IDBI, ठीक है, industrial development bank of India, तो ये क्या इंडस्ट्रियल बैंक है, तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है land mortgage bank is land development bank, ठीक है, लैंड डेवलपमेंट बैंक को लैंड मोर्टेज बैंक भी बोलते हैं, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है Exim bank of India was launch in 1982, ठीक है, तो एग्जिम बैंक को कब लॉन्च किया गया था? 1982 में, ये भी सही है। State Bank of India came into existence in 1955, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, सारी की सारी ही स्टेटमेंट्स क्या है? ट्रू है। नेक्स्ट है goodwill in is an example of, तो गुडविल किसका एग्जाम्पल है? Intangible assets, current assets, fixed assets या नन ऑफ द अबव। तो जो गुडविल आता है तो ये इंटेंजिबल असेट्स में आता है, ठीक है, इंटेंजिबल असेट्स जो है इसमें आ जाएगा जो पेटेंट्स हैं, कॉपीराइट्स होते हैं, ठीक है, ट्रेडमार्क होते हैं और ये गुडविल, ये किस में आते हैं? इंटेंजिबल असेट्स में आते हैं, ठीक है। फिक्स्ड असेट्स जो होते हैं इसमें क्या आता है? जैसे लैंड है, बिल्डिंग होता है, फर्नीचर होता है, मशीनरी, ये सब फिक्स्ड असेट्स में आते हैं। करंट असेट्स में क्या आ जाएगा? जैसे कैश है, या स्टॉक जो है और डेप्टर्स जो है, ठीक है, डेप्टर्स भी किसमें आते हैं, करंट एसेट्स में आते हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है ट्रायल बैलेंस इज ए, तो ऑप्शन है अकाउंट, स्टेटमेंट, सब्सिडरी बुक या शेड्यूल। तो ट्रायल बैलेंस क्या होता है, ये एक स्टेटमेंट होती है, ध्यान रखना है, ऑप्शन टू याद राइट हो जाएगा। ट्रायल बैलेंस क्या होती है, एक स्टेटमेंट होती है, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। ट्रायल बैलेंस क्या है, it is statement prepare to check the arithmetical accuracy of book keeping entries up to the date stated at the head of the trial balance, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस क्या है, स्टेटमेंट होती है, prepare to check the arithmetic accuracy को चेक करने के लिए जो स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं उसको बोलते हैं ट्रायल बैलेंस, ठीक है। तो इसमें यही लिखा हुआ है, it is statement showing all ledger balance prepared as on a particular date, it is prepare to check the arithmetical accuracy of writing the transaction on debit and credit side of two different accounts, ठीक है। एक डेबिट अकाउंट होता है, क्रेडिट अकाउंट होता है इसमें। तो इसमें फिर क्या है, list of all ledger balance is classified in debit and credit groups if the debit total is equal to credit total, ठीक है। Debit total is equal to credit total होता है इसमें, अगर दोनों इक्वल होते हैं तो trial balance is said to be tallied. Next है trial balance is not an account, ठीक है, ये कोई अकाउंट नहीं होता, but it is statement showing balance of all ledger accounts, ठीक है। जो लेजर, लेजर के अकाउंट होते हैं उससे ही ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। तो ये क्या होती है, एक स्टेटमेंट होती है। नेक्स्ट है a ledger is a book of, तो मैंने अभी आपको लेजर का बता दिया था। लेजर क्या है, ऑप्शंस है original entry, secondary entry, all cash transactions या नन, ठीक है, ऑल कैश ट्रांजैक्शंस। तो इसका क्या हो जाएगा, लेजर क्या है, बुक ऑफ सेकेंडरी एंट्री हो जाएगा, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है recording of transaction in journal is called, तो ये भी हमने डिस्कस कर लिया था अभी, ठीक है। जो जर्नल्स में ट्रांजैक्शन की रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड करते हैं उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं जर्नलाइजिंग बोलते हैं। और जो रिकॉर्डिंग और ट्रांजैक्शन इन लेजर, लेजर में ट्रांजैक्शन की रिकॉर्डिंग जो होती है लेजर के अंदर, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं पोस्टिंग बोलते हैं, ठीक है। और जो लेजर के पेजेस होते हैं, लेजर के पेजेस को क्या बोलते हैं, फोलियोज बोलते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, फोलियो। नेक्स्ट है in VED analysis, V E D analysis जो होता है, इसमें डी स्टैंड्स फॉर, ठीक है, इसमें जो डी किसके लिए स्टैंड्स होता है, वी होता है वाइटल, ई होता है इसेंशियल और डी होता है डिजायरेबल, ठीक है। तो ये ऑप्शंस देख लीजिए, तो इसका डिजायरेबल आइटम्स हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है after passing diploma in pharmacy the candidates has to undergo practical training of, ठीक है, तो कितने टाइम की ट्रेनिंग होती है डिप्लोमा के बाद, तो ये होती है 500 आवर्स की, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो ऑप्शन वन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है type of account relating to loss and income is, तो कौन सा अकाउंट होता है ये, ऑप्शन है पर्सनल, रियल, नॉमिनल या प्रॉफिट एंड लॉस, तो ये होता है नॉमिनल अकाउंट होता है, ऑप्शन थ्री राइट हो जाएगा नॉमिनल अकाउंट।
ठीक है। जो देखो पर्सनल अकाउंट क्या होते हैं, जैसे जो इंडिविजुअल, इंडिविजुअल पर्सन से रिलेटेड होते हैं, deals with the individual persons, firm, company and institutions. Person और firm which supply goods to business is a creditors, ठीक है। कोई भी पर्सन या फर्म जो गुड्स सप्लाई करती है बिजनेस में, बिजनेस, अ, टू द बिजनेस, बिजनेस को जो भी गुड्स सप्लाई करते हैं वो क्रेडिटर्स होते हैं। Entries are made on credit side of account. और जो पर्सन या फर्म जो रिसीव करते हैं money of good from business, तो वो बन जाते हैं डेप्टर्स, ठीक है। Transaction is made on debit side of account, ठीक है। जैसे तो ये स-, जो पर्सनल अकाउंट है क्या, मतलब किसी इंडिविजुअल पर्सन का, फर्म या कंपनी, ऐसे हो जाएगा पर्सनल अकाउंट, ठीक है। और रियल अकाउंट क्या होता है, transaction relating to building, cash, furniture, land, machinery, stock, ये सब के जो ट्रांजैक्शंस होते हैं इनसे रिलेटेड अकाउंट होते हैं वो रियल अकाउंट में आते हैं, ठीक है। तो ये रियल का हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है, व्हेन आइटम इज परचेज या receive the transaction is recorded on the debit side, इसमें ऐसे होता है रियल में। फिर नॉमिनल अकाउंट होता है जो हमारे क्वेश्चन में था, the account are maintain to deal with discounts, insurance, rent, wages, salaries, cost of stationery items, commissions, और हमने अभी देख लिया किसका लॉस वगैरह भी इसी में होते हैं, ठीक है। प्रॉफिट एंड जो, जो क्या था हमारा लॉस एंड इनकम्स, ठीक है, वो भी किस में आता है, लॉसेज एंड इनकम्स किसमें आता है, ये आ जाएगा नॉमिनल अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है। Losses, income, discount, insurance, rent, wages, ये सब सैलरीज आ गए ना, तो ये सारे किसमें आते हैं, नॉमिनल अकाउंट्स में आ जाएँगे। नेक्स्ट है patent, copyright, trademark comes under. तो अभी मैंने आपको बताया था पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क किसमें आते हैं, गुडविल भी आता है, तो ये किसमें आते हैं, ये आते हैं, ऑप्शंस देख लीजिए, करंट असेट्स, टेंजिबल, इनटेंजिबल या मिसलेनियस असेट्स। तो ये आते हैं इनटेंजिबल असेट्स में आते हैं, ऑप्शन थ्री राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तो इसमें क्या लिखा हुआ है, करंट असेट्स। करंट असेट्स क्या होती है, which are इधर in the form of cash और can be easily converted into cash, ठीक है, जो वो कैश की फॉर्म में होते हैं या फिर कैश में कन्वर्ट हो सकते हैं विद इन ए ईयर, ठीक है, तो उनको बोलते हैं करंट असेट्स बोलते हैं। जैसे cash at bank, bills, debtors, stocks, ये किसमें आते हैं, ये करंट असेट्स में आ जाएँगे। नेक्स्ट है partners who are neither entitled to take part in the management nor do they invest and get a share of profits are. तो इन ऐसे पार्टनर्स को क्या बोलते हैं, ऑप्शंस हैं silent partner, nominal partner, limited partner या पार्टनर पार्टनर बाय एस्टोपल। तो ये होते हैं साइलेंट पार्टनर्स होते हैं, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा साइलेंट पार्टनर। नेक्स्ट है in a mail order business goods are sold on. तो ऑप्शंस है cash, credit, both cash and credit या इंस्टॉलमेंट बेसिस। तो मेल ऑर्डर बिजनेस में goods are sold on cash basis, ठीक है, तो ऑप्शन वन हो जाएगा कैश। नेक्स्ट है price of a drug depend on. Drug का प्राइस किस पर डिपेंड करता है, ऑप्शन है cost of raw materials, government regulations, its consumption या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। जो प्राइस होता है ड्रग का वो इन सभी फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, तो हमारा हो जाएगा option 4 all of the above. Next है फिक्स्ड असेट्स आर, तो फिक्स्ड असेट्स में कौन कौन से आते हैं, लैंड, मशीनरी, बिल्डिंग या ऑल ऑफ द अबव। तो ये भी हमने डिस्कस कर लिया था, फिक्स्ड असेट्स में लैंड, मशीनरी, बिल्डिंग, फर्नीचर ये सब आते हैं, तो ऑप्शन 4 राइट हो जाएगा। तो इसमें इतना ही, अभी एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन क्या है, होलसेल, होलसेलर डील्स इन, ठीक है, जैसे एक रिटेलर होता है, एक होलसेलर होता है, तो होलसेलर डील्स इन, ऑप्शंस है large quantity of goods, small quantity of goods, better quantity of goods या ऑल ऑफ द अबव। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.